आज का Portfolio हमें भेजा है मिस्टर रोहन जी ने। तो रोहन जी ने Portfolio जो भेजा है ये निवेश कर रहे हैं मंथली तेरह हजार रुपए का एसआईपी में, और यहाँ पर तेरह हजार रुपए का निवेश करने के लिए इन्होंने पांच म्यूचुअल फंड को सेलेक्ट किया है। लेकिन पहले हम स्टार्ट करते हैं, आज पहले देखेंगे कि क्या इनको चेंज करना चाहिए अपने म्यूचुअल फंड के Portfolio में। उसके बाद Portfolio के जो म्यूचुअल फंड है उनकी डिटेल देखेंगे, एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है, बाकी की डिटेल सीएजीआर कितना है, उसके बाद एक कंप्लीट कैलकुलेशन कितना फंड ये अपने ऑब्जेक्टिव के हिसाब से यहाँ पर जनरेट कर लेंगे, जो कि इनकी एसआईपी चल रही है, क्योंकि इनका ऑब्जेक्टिव है पंद्रह साल का। साथ ही इन्होंने एक क्वेश्चन पूछा है कि सत्तर हजार का इन्हें lumpsum म्यूचुअल फंड में इन्वेस्टमेंट करना है, जिसमें कि पैंतीस पैंतीस हजार इनको दो म्यूचुअल फंड में निवेश करना है। तो पहले तो जो आपको सत्तर हजार ये निवेश करना है, पैंतीस पैंतीस हजार रुपए की दो स्कीम आपको सेलेक्ट करनी है। तो यहां पर मैं आपसे यही बोलूंगा, यदि आपका ऑब्जेक्टिव इस lumpsum investment के लिए भी पंद्रह साल का है, यानी कि दस साल से ऊपर का है, आंख बंद करके कोई स्मॉल कैप फंड आप देख लीजिए अच्छे खासे। मैं आपको बता सकता हूं कि यहां पर आप निपोन या फिर एसबीआई या फिर दोनों आप पैंतीस पैंतीस हजार रुपए के इस तरह से सेलेक्ट कर सकते हो। बाकी आप अपना इंडिविजुअल स्टडी भी यहां पर कर लीजिए। यदि दस साल से ऊपर का आपका टेन्योर है तो स्मॉल कैप में ही करना चाहिए आपको। इसका कोई मतलब नहीं बनता है कि लार्ज कैप या फिर इंडेक्स फंड में करके उसका मैं आपको रिटर्न यानी कि जो उसमें ग्रोथ हो सकती है उसको एक ब्रेक दे दूं, कोई मतलब नहीं बनता है। स्मॉल कैप के साथ आप जा सकते हो। अब चलते हैं, बात करते हैं आपके Portfolio की। तो Portfolio में जो चेंजेस मुझे लग रहा है मैं आपको पहले तो वो बता रहा हूं, थोड़ा सा चेंज कर दिया है आज यहाँ पर वीडियो में मैंने। तो आपने चौबीस परसेंट केवल स्मॉल कैप में आपने किया है, हालांकि आपने सेलेक्ट किए हैं फंड दो, स्मॉल कैप के दो फंड है आपके Portfolio में, जैसा कि दिख रहा है SBI and Axis small cap, पंद्रह पंद्रह सौ रुपए की एसआईपी है। तो यहाँ पर लगभग 24% of total of your SIP amount जा रहा है यहाँ पर। और मिड कैप के अंदर आपका जा रहा है लगभग 46%, मिड कैप के अंदर 46% और जी स्मॉल कैप के अंदर आपका जा रहा है 24%। इंडेक्स फंड में 30% लगभग आपका जो है इन्वेस्टमेंट मंथली जा रहा है, चार हज़ार रुपए की एसआईपी जा रही है। तो पहले तो चेंज आपको ये करना चाहिए, जब मैं पंद्रह साल के लिए इन्वेस्टमेंट कर रहा हूं तो आपको अपने पैसे को ग्रो होने से रोकना नहीं है, उसमें ग्रोथ कितने आप ऐड कर सकते हैं, कितने ग्रोथ ड्राइवर्स उसके अंदर आप ऐड कर सकते हैं, ये आपको सोचना है। तो वो कैसे ऐड कर सकते हो आप, वो कर सकते हो by investing in small cap stocks और स्मॉल कैप म्यूचुअल फंड। अब स्टॉक्स तो हमें सिलेक्शन करने नहीं है, क्योंकि म्यूचुअल फंड के लिए हमने एक मैनेजर अपॉइंट किए हुए हैं, उनको हम expense ratio के रूप में मेंटेनेंस फीस देते हैं ना, सर्विस चार्ज देते हैं, तो उनको भी थोड़ा काम करने दो और उनकी मेहनत से हमें भी थोड़ा रिटर्न कमा लेने दो। तो उनको काम पर लगाइए और अपने पैसे को भी काम पर लगाइए, जिससे कि ज़्यादा पैसा आपके लिए वो कमा कर आपको बनाकर दे सकें। और पंद्रह साल का इन्वेस्टमेंट होराइजन पीरियड आपका काफ़ी अच्छा है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आपके लिए सजेशन यही है, आप इसको चेंज करके at least for next fifteen year if you are planning then you should have the investment fifty percent in small cap और twenty five percent and twenty five percent each mid cap and index fund for the safer side. ठीक है, तो ये इस तरह से आपको करना चाहिए। और दूसरा सवाल जो था आपका, मैं उसका भी आंसर दे चुका हूं कि सत्तर हजार आपको यदि Lumpsum investment दो म्यूचुअल फंड में करना है for next 15 years, then again you should choose any two of small cap fund. अब देख लेते हैं आपको Portfolio. पहले तो देख लेते हैं कि वन बाई वन करके इनमें एसेट अंडर मैनेजमेंट कितना है और सीएजीआर से रिटर्न कितने दिए। उसके बाद कंप्लीट कैलकुलेशन में आपको दिखा देता हूं कि कितना आपका फंड यानी कि वैल्यू क्रिएट होगी, और आपकी वैल्यू क्रिएट यदि कम होगी तो उसका कारण क्या है, मैंने आपको पहले बता दिया कि आपको थोड़ा सा बाइफर्केशन करके यहां पर एक रिव्यू करने की जरूरत है आपके अपने Portfolio को, ठीक है। एक्सिस स्मॉल कैप का 11,390 करोड़ का यहां पर जो है AUM asset under management, यानी कि इतना पैसा इस फंड में लगा हुआ है, इनके पास जो है इनका पैसा है। 0.51% का expense ratio, ये सब आप पढ़ लीजिए, ठीक है। तो यहाँ पर 24.15% का, यहाँ पर 9 साल का इसका लगभग सीएजीआर है, 10 साल का, मतलब 9 साल हुए हैं पूरे, 10 साल की कैटेगरी में जो हमने डाल रखा है इसको। SBI small cap again 25.89%। अब इससे पहले की वीडियो मैंने 26% शेयर किया था, वो क्यों किया था? डेली बेसिस पर इनका सीएजीआर पिछले 10 साल का चेंज होता रहेगा, क्योंकि डेली अपडेट होता है। अब डेली मैं डेटा लूंगा, कल लूंगा तो कल हो सकता है पॉइंट्स में डिफरेंस आके कुछ और हो जाए। एनएवी चेंज होती है तो रिटर्न भी यहाँ पर चेंज होगा और सीएजीआर भी चेंज होगा, वो थोड़ा बहुत आधा एक परसेंट उसको इग्नोर करिए, ठीक है। कोटक मिड कैप तेईस हज़ार दो सौ उनसठ करोड़ का यहाँ पर मार्केट जो है इसका मतलब कैप है, यानी कि एसेट अंडर मैनेजमेंट है। 0.49% का यहाँ पर expense ratio है। 10 साल का सीएजीआर 21.17% का। मिड कैप स्टॉक मतलब कैटेगरी म्यूचुअल फंड है, ठीक है, 21% प्लस में जा रहा है, ठीक है। पीजीआई मिड कैप इसका सात हज़ार छह सौ सोलह करोड़ का यानी कि एयूएम है, 0.46% का expense ratio है, 18.83% लास्ट 9 इयर्स का सीएजीआर है, ये भी अच्छा है। यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स फंड 9,375 करोड़ का इसका जो है एसेट अंडर मैनेजमेंट है, एयूएम है, 0.20% का इसका expense ratio है। अब आपको पता है कि निफ्टी 50 इंडेक्स के जो फंड होते हैं उनका expense ratio बेयर मिनिमम होता है, कम से कम होता है, क्योंकि यहाँ पर कोई एक्टिव फंड मैनेजर ही नहीं होते हैं, उनको मैनेज करने के लिए कुछ चेंजेस करने के लिए होता ही नहीं है, तो उनको एक्टिवली मैनेज करने के लिए expense ratio को क्यों देगा, इसीलिए इनकी जो है expense ratio कम होता है जितने की निफ्टी 50 इंडेक्स के जो है फंड होते हैं, ठीक है। और यहाँ पर 12.70 का जो है, और 5 साल का या 10 साल का सीएजीआर देख लो, लगभग सिमिलर बारह साढ़े बारह परसेंट के बीच में झूलता हुआ मिलेगा। तो इसमें जो मैं फाइनल कैलकुलेशन करूंगा ना, एक चीज आपको देखने को मिलेगी। देखिए यहाँ पर जब फाइनल कैलकुलेशन में मैंने इंटरेस्ट यानी कि सीएजीआर से रिटर्न कैलकुलेट किया है तो यूटीआई निफ्टी 50 इंडेक्स का आपको दिख रहा है 12%, बाकी का मैंने 2-2% से लगभग कम किया है। अब यूटीआई निफ्टी का कम क्यों नहीं किया है? पिछले 20-25 सालों का यदि ट्रैक रिकॉर्ड देखोगे तो 12 से 13% के बीच में झूलता रहता है इसका रिटर्न, तो अगले भी 20-25 साल एटलीस्ट इतना देता रहेगा being a large cap index, ठीक है। तो यहाँ पर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, इसीलिए कंसिडर किया है। पीजीआई मिड कैप का 16% का फॉर नेक्स्ट 15 ईयर्स से हमें लगता है कि इतना हाथ देगा, ठीक है। और mid cap Kotak mid cap जो है यहाँ पर इसका 19% और Axis small cap and SBI small cap 22 और 23 दोनों का मिला के पुट टुगेदर हो जाएगा 22.5, लेकिन साढ़े बाईस परसेंट का स्मॉल कैप आपको ताकत रखते हैं और ये साढ़े बाईस परसेंट से ऊपर भी जा सकता है। करंट भी इनका पिछले 10 साल का सी ए जी आर लगभग 25-26 परसेंट के आसपास है। तो स्मॉल कैप की पावर समझिए, इसीलिए मैं आपको बोल रहा हूं कि स्मॉल कैप में आपको ज़्यादा थोड़ा सा एलोकेशन करना चाहिए। तो एवरेज सी ए जी आर की यदि बात करें आपका निकल कर आता है 18.40% का। मंथली एसआईपी आपकी 13,000 पर मंथ जा रही है। आपका टोटल इन्वेस्टमेंट जो आपकी पॉकेट से जाएगा in next 15 years that would be 23.40 lakh, तेईस लाख चालीस हजार रुपए का होगा। और इस पर जो आप रिटर्न अर्न करोगे वो होगा 1.01 करोड़, एक करोड़ एक लाख रुपया लगभग इतना जो है आपका रिटर्न इस पर बनेगा। और पुट टुगेदर आपका इन्वेस्टेड अमाउंट प्लस आपका रिटर्न अमाउंट हो जाएगा 1.24 करोड़, एक करोड़ चौबीस लाख रुपया, सवा करोड़ रुपया। तो अच्छा खासा है। लेकिन यदि आप इसको अपना फंड चेंज करके एलोकेशन स्मॉल कैप में थोड़ा ज़्यादा बढ़ा दोगे, यदि आपने रिसेंटली स्टार्ट किया है तब आप कर सकते हो ऐसा चेंज, कोई ऐसी बात नहीं है। यदि आपको लगता है कि आप और इसमें अमाउंट बढ़ा सकते हो rather than doing a changes in these currently आपके इन्वेस्टेड जो चल रहा है, आप एक नई एसआईपी की तरफ भी एड ऑन कर सकते हो if your pocket allows you, ठीक है। तो यदि आप ऐसा कर सकते हो तब भी कर सकते हो, क्योंकि मैं चाहता हूं कि आपका जो Mutual Fund है वो आपको अधिक से अधिक रिटर्न बना कर दे। आप पैसा लगा भी रहे हो और जब यहाँ पर मुझे कुछ एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने नहीं है, केवल मुझे इन्वेस्टमेंट ही तो करना है एक तरीके से, तो किस लिए बैठा हूँ मैं यहाँ पर? इसीलिए मैंने जो है आपकी सहायता करने के लिए ही थोड़ा सा जो है स्टार्ट किया है प्रोग्राम, जो कि जो हमारे भाई बंधु अभी नए हैं जिन्होंने इन्वेस्टमेंट तो स्टार्ट कर दिया, जो कि बहुत अच्छी बात है, इसके लिए सभी को बधाई है, लेकिन उनको इतनी जानकारी नहीं थी कि फंड कौन से सेलेक्ट करने हैं। तो फंड सेलेक्ट करने के लिए हम जैसे लोग यहाँ पर बैठे हुए हैं। यदि कोई क्वेरी है बाकी लोगों की किसी की है तब आप अपना Portfolio यदि आप मेरे साथ साझा करोगे तो मैं कोशिश करूंगा कि उसको जल्द से जल्द रिव्यू करूं और बाकी लोगों के साथ भी साझा करूं। इसीलिए मैं कमेंट पर रिप्लाई नहीं करता हूं ताकि इस एग्जाम्पल के साथ बाकी लोगों को भी सीखने के लिए मिल जाए। अब ये इस तरह का Portfolio केवल आपका ही नहीं है, बहुत सारे लोगों का होगा, तो उन लोगों को भी विद डिटेल एग्जाम्पल के साथ सीखने को मिल जाएगा। और बहुत से लोग बिना अपना कमेंट करे वो यहाँ से लर्निंग लेकर सीख कर अपने Portfolio में जो भी रिक्वायर्ड चेंजेस हैं वो कर सकते हैं। तो आपका Portfolio में यही चेंजेस करने की जरूरत है। और जो lumpsum की आप सोच रहे हो यदि 15 साल के लिए करना चाहते हो तब भी वो स्मॉल कैप फंड ही आप चूज करें, क्योंकि Index Fund या लार्ज कैप फंड में लगाने से कोई फायदा नहीं है, इतना रिटर्न आपको नहीं मिल पाएगा। यहाँ पर हमें जो है इन्फ्लेशन रेट भी बीट करना होता है, 6-7% का इन्फ्लेशन रेट ही है, तो 12% के रिटर्न लेके 6-7% उधर देकर मेरे पास क्या बचेगा? मेरे पास बचेगा आधा ही, यानी कि 6-7%। और मुझे यदि 20% भी मिल जाता है, 6-7% निकाल दूंगा तो 12-13% तो मेरे पास आएगा पॉकेट में, फिर भी डबल आ रहा है ना। तो क्यों ना मैं अपने पैसे को ज़्यादा से ज़्यादा ग्रोथ होने की अपॉर्चुनिटी दूं जब मेरे पास टाइम है तो। यदि टाइम नहीं होता तो मुझे चिंता करने की बात नहीं थी, Index Fund में लगा लूंगा और ठीक है, मुझे श्योरिटी है कि हाँ ठीक है 2-4 साल बाद या 1-2 साल बाद भी निकालूंगा तो 12-13% के रिटर्न मुझे मिल ही जाने हैं, या फिर बैंक में एफडी कर देता। तो ठीक है, अपने पैसे को ग्रो होने के लिए यदि आप टाइम दे रहे हो तो आपको थोड़ा सा उसको, अ, मतलब अच्छे खासे पॉकेट में डालना पड़ेगा। अब मैं डाल दूंगा गलत जगह तो उसको बढ़ने के लिए मतलब जगह ही नहीं मिलेगी।
ठीक है, तो यदि इस Portfolio से आपको कुछ लर्निंग मिली है, किसी को भी लर्निंग मिली है, तो please comment below the video and like और शेयर जरूर कीजिए। कृपया करके आप लोग पता नहीं क्यों लाइक नहीं करते हो, या तो वीडियो आपको अच्छी नहीं लगती है, और अच्छी लगती है तो कृपया करके आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि लाइक कर दीजिए। Thank you so much for watching Investment Ka Funda. Please keep watching. जय हिंद, जय भारत, नमस्कार।